Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे EMETICS DRUG AGENTS के बारे में। तो ये ऐसे मेडिकेशन है कि जिनको देने के बाद पर्सन के अंदर वॉमिटिंग जो है वो इंड्यूस होती है। तो ये क्लास के जो मेडिकेशन है उनकी हम डिटेल फार्माकोलॉजिकल स्टडी करेंगे और जानेंगे उनके बेसिक यूज़ के बारे में। तो ये मेडिसिन्स वॉमिटिंग तो करवाती है, बट उनको हम यूज़ कहाँ पे करते हैं, क्या उनके बेसिक USES रहते हैं, किस तरह से वो काम करती है, मतलब कि उनका working and mechanism of action हम सीखेंगे, उसके EXAMPLES और करेंगे उनके डिटेल फार्माकोलॉजिकल स्टडी की, जिसको हम कहते हैं कि drug acting on gastrointestinal tract की ये क्लास के मेडिसिन की भी जो फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट है वो रहती है हमारे गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक के ऊपर। तो EMETICS क्या है, उनकी असर क्या होती है, EXAMPLES क्या है, वो सब सीखते हैं ये VIDEO LECTURE के अंदर। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for be in 1 lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series and the VIDEO LECTURE on app PHARMAROCKS. तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो ज़रूर से डाउनलोड करिए PHARMAROCKS का एंड्रॉयड एप्लीकेशन। आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी उसको डाउनलोड कर सकते हैं। Google Play Store and App Store दोनों के ऊपर ऐप अवेलेबल है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब समझिए EMETICS ड्रग्स के बारे में। तो ये वाला गोल्डन सेंटेंस सबसे पहले आपको याद रखना है कि these are a drug which induce the vomiting. मतलब ये है कि जब किसी पर्सन को आप EMETICS देते हैं, कि समझो कि ये पर्सन को आपने EMETICS एजेंट दिए हैं, EMETICS ड्रग्स दी है, तो उसके कारण उसको हो रही है ये वॉमिटिंग। तो these are a medicines which cause emesis, कि इमेसिस को हम कहते हैं कि इमेसिस जो मेडिकल टर्म है वॉमिटिंग के लिए, तो ऐसे मेडिसिन्स कि जिनको देने के बाद वो पर्सन को वॉमिटिंग होते हैं, तो ये कहे जाते हैं EMETICS drug agent. And emetic drug agent are usually administered in emergency situation. इनका यूज़ कहाँ पे है, तो ऐसी इमरजेंसी कंडीशन की जब किसी पर्सन ने, अ, पॉइजन सब्सटेंस लिया है, पॉइजनस सब्सटेंस, उसकी बॉडी के अंदर पॉइजनस सब्सटेंस प्रेजेंट है, टॉक्सिन्स उसके अंदर प्रेजेंट हुए हैं, तो इंजेशन ऑफ ए टॉक्सिन और पॉइजनस सब्सटेंस, और ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि वो सब्सटेंसेस को उसकी बॉडी में से बाहर निकालना ज़रूरी है। तो जो स्टमक को खाली करवाना है, स्टमक में से जो हमें पॉइजनस सब्सटेंस एंड टॉक्सिन्स को बाहर निकालने हैं, तो उसके लिए ये वॉमिटिंग करवाना ज़रूरी है कि आप समझे कि वो पर्सन को उल्टी करवाते हैं तो उल्टी के साथ साथ वो toxic substance and poisonous substance भी उसकी बॉडी में से बाहर निकल जाएंगे। तो emetics generally remove less than 80% of the stomach content by vomiting and help to prevent harmful effect of toxins and poisons. तो 80% या फिर उससे कम जितना कंटेंट जो है वो रिमूव करवा देते हैं ये स्टमक में से बाय वॉमिटिंग, और उनके कारण हम प्रिवेंट करवा सकते हैं जो भी कोई पॉइजनस सब्सटेंस था, हार्मफुल टॉक्सिन्स थे, तो उनकी जो इफ़ेक्ट है वो हम रिड्यूस करवा सकते हैं। तो ये स्लाइड के अंदर आप क्या याद रखेंगे, तो EMETICS का ये मेन बेसिक यूज समझिए या फिर उनका मीनिंग कि ऐसे मेडिकेशन की जो वॉमिटिंग इंड्यूस करवाते हैं, medicine which cause the emesis, तो उनका ज़रूरत कब है, तो इमरजेंसी सिचुएशंस में सबसे ज़्यादा यूज़ पर होता है। एंड ऐसे कंडीशन की जब किसी पर्सन के अंदर टॉक्सिन या फिर पॉइजनस सब्सटेंस का इंजेशन हुआ है। तो अब इमेसिस क्या है, वॉमिटिंग क्या है, वो भी आप समझ लीजिए। तो emesis means the action और प्रोसेस ऑफ वॉमिटिंग, कि जब जीआई ट्रैक के अंदर डिस्टर्बेंस होता है तो उसका एक सिम्टम डेवलप होता है इमेसिस, कि नोजिया वॉमिटिंग जो है वो कई बार कॉमन बनते हैं कि जब आपको कोई GI tract related, gastrointestinal tract related कोई डिस्टर्बेंस है। तो वॉमिटिंग को हम दूसरे अलग-अलग वर्ड्स के अंदर पकिंग भी कहते हैं, it is also known as a puking, फिर थ्रोइंग ऑफ, बार्फिंग, इमेसिस, तो ये सब है उसके अलग-अलग name. It is the involuntary forceful expulsion of the content of one stomach through the mouth and sometime the nose. तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे आप साइड में जो डायग्राम है उसके ऊपर ये ध्यान रखें कि ये पर्सन को जो है वो वॉमिटिंग हो रही है। तो ये प्रोसेस कैसी रहती है, इनवॉलेंटरी रहती है, मतलब कि इसके अंदर ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम का खास इन्वॉल्वमेंट रहता है, वॉलेंटरी नहीं है, but it is a involuntary. Forceful expulsion कि चाहकर भी आप ये वॉमिटिंग को रोक नहीं सकते, उसके कारण उसको इनवॉलेंटरी एक्शन कहा जाता है हमारी बॉडी का। And content of one stomach through the mouth and sometime by the nose. तो जो भी कंटेंट है हमारे स्टमक के अंदर प्रेजेंट, वो सब कंटेंट ये इसोफेगस के थ्रू आपकी ओरल कैविटी में से बॉडी में से बाहर निकल जाता है। और ये एक फोर्सफुल एक्सप्लोजन है और इनवॉलेंटरी एक्शन कही जाती है कि जिसके ऊपर आपकी बॉडी का कोई भी कंट्रोल नहीं है। तो ये है वॉमिटिंग और इमेसिस। तो EMETICS जो ड्रग है उसके हम सबसे पहले EXAMPLES जान लेते हैं कि कौन से medications as a emetics use होते हैं। तो सबसे ऊपर एपोमॉर्फिन की जो मॉर्फिन डेरिवेटिव हम कह सकते हैं, तो यहाँ पे उसका इंजेक्शन जो है वो आप देख सकते हैं, एपोमॉर्फिन हाइड्रोक्लोराइड के इंजेक्शन कि जिसकी स्ट्रेंथ है टेन एम जी पर एम एल। फिर है इपेकाक की जो सिरप इपेकाक की यहाँ पे उसके आप मार्केटेड फॉर्मुलेशंस देख सकते हैं। इपेकाकुना की जो उसका सिरप अवेलेबल होता है मार्केट के अंदर, इपेकाक का सिरप। उसके बाद है मस्टर्ड सीड कि नेचुरल रेमेडी के अंदर हम देखें कि जो हम मस्टर्ड कहते हैं, राई कहते हैं, सरसों कहते हैं, तो उसके जो बीज होते हैं, उसके जो सीड होते हैं वो भी यूज़ होते हैं। फिर एलम है, सोडियम क्लोराइड मतलब कि जो सॉल्ट है उसका concentrated solution and other drug as a adverse effect. ठीक है, कई बार मॉर्फिन किसी को आप देते हैं तो उसके साइड इफेक्ट के तौर पे वॉमिटिंग होती है, डिजिटालिस के कारण वॉमिटिंग हो जाती है, इमेटाइन कोई लेता है तो उसके कारण भी उसको वॉमिटिंग होते हैं काफ़ी। एस्पिरिन का भी एक कॉमन साइड इफेक्ट है नोजिया वॉमिटिंग। फिर quinine and anti cancer drug, तो वो भी एक एज अ इमेटिक काम करते हैं बिकॉज ये सब मेडिकेशंस लेने के बाद भी पर्सन के अंदर वॉमिटिंग सेंटर्स एक्टिवेट होते हैं और उसको वॉमिटिंग होती है। तो ये थे EMETICS ड्रग्स के एग्जाम्पल। अब समझते हैं उसका डिटेल में बेसिक यूज़। तो सबसे इम्पोर्टेंट बेसिक यूज़ है ये पहले वाला कि they are require when an undesirable substance has been ingested by orally, कि किसी पर्सन ने ओरली ऐसा सब्सटेंस कि जिसको हम कह सकते हैं कि अनडिजायरेबल सब्सटेंस कि जिसके आपके बॉडी के कोई ज़रूरत नहीं है और उसको हम यूजुअली डेंजरस सब्सटेंस या फिर पॉइजनस सब्सटेंस के कैटेगरी के अंदर रखते हैं। तो ऐसा जो सब्सटेंस है वो गलती से या फिर किसी पर्सन ने खा लिया है तो उसको उसकी बॉडी में से बाहर निकालने के लिए वॉमिटिंग करवाना ज़रूरी है। तो need to empty the stomach by vomiting to remove the toxic substance from the body. तो जब ये अनडिजायरेबल सब्सटेंस किसी पर्सन के बॉडी के अंदर है तो उसको उसकी बॉडी में से बाहर निकलवाने के लिए ज़रूरी होता है उसको वॉमिटिंग करवाना। तो उसके लिए हम EMETICS ड्रग उसको देते हैं। फिर अल्कोहल इंटॉक्सिकेशन, कि अल्कोहल की टॉक्सिसिटी हुई है तो ऐसी कंडीशन के अंदर अल्कोहल को आपकी बॉडी में से बाहर निकालने के लिए, स्टमक में से बाहर निकालने के लिए और स्टमक को एम्प्टी करवाने के लिए भी ये EMETICS काफ़ी इफ़ेक्टिव साबित होते हैं। तीसरा हम इम्पोर्टेंट उसका यूज़ जाने तो removal of foreign bodies from the oesophagus, कि ईसोफेगस में से जो कोई ऐसे फॉरेन बॉडीज़ या फिर ऐसे टॉक्सिक या फिर पॉइजनस सब्सटेंस जमा हुए हैं तो उसको भी वहाँ से निकालने के लिए वॉमिटिंग करवाना ज़रूरी है। तो वॉमिटिंग करवाने के लिए EMETICS ड्रग जो है वो यूज़ किए जाते हैं। फिर चौथा main important use that is acute cases of poisoning, कि जो पॉइजनिंग के जो केसेस होते हैं उसमें भी सेम यही कॉन्सेप्ट है, स्टमक को एम्प्टी करवाना, पॉइजनस या फिर टॉक्सिक सब्सटेंस को बॉडी में से बाहर निकालना, तो उस वक्त भी ये EMETICS ड्रग्स जो है वो यूज़ किए जाते हैं, except in corrosive substances, poisoning और if patient is not fully conscious, कि जब किसी को कोरोजिव सब्सटेंसेस का पॉइजनिंग है या फिर पेशेंट जो है वो अनकॉन्शियस है, ऐसे कंडीशन के अंदर हम ये EMETICS वगैरह को यूज़ नहीं करते, बट बाकी सभी कंडीशंस के अंदर EMETICS यूज़ किए जाते हैं। तो पर्सन को समझे कि वॉमिटिंग हम करवाते हैं या फिर उसके अंदर वॉमिटिंग जो इंड्यूस होती है तो उसके अंदर क्या इन्वॉल्व होते हैं। तो सबसे पहले तो न्यूरोट्रांसमीटर्स यहाँ पे इन्वॉल्व होते हैं वॉमिटिंग सेंटर्स को एक्टिवेट करवाने में। तो आपके माइंड में क्वेश्चन ये होगा कि कौन से ऐसे वॉमिटिंग न्यूरोट्रांसमीटर्स है कि जो इन्वॉल्व होते हैं वॉमिटिंग सेंटर्स के एक्टिवेशन के अंदर, कि यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ब्रेन के ये वॉमिटिंग सेंटर्स है कि जो किसी ऑर्डर, स्मेल या फिर टेस्ट के कारण एक्टिवेट होती है और पर्सन को वॉमिटिंग होती है। तो उसके अंदर सबसे टॉप पे है हिस्टेमाइन वाया एच वन रिसेप्टर के। एच वन रिसेप्टर के थ्रू ये जो हिस्टेमाइन न्यूरोट्रांसमीटर है वो मेडिएटर बनता है for the activation of vomiting centre. फिर जो सेरोटोनिन है वाया फाइव हाइड्रोक्सीट्रिप्टामाइन थ्री रिसेप्टर। तीसरा हम देखें तो वो है acetylcholine via M receptor and fourth one that is dopamine via D two receptor. तो ये चार न्यूरोट्रांसमीटर्स जो है वो इन्वॉल्व होते हैं। तो कई बार समझो कि एसिटाइल कोलाइन प्रोड्यूस हुआ है, सेरोटोनिन रिलीज हुआ है, हिस्टामाइन या फिर डोपामाइन, तो वो आपके वॉमिटिंग सेंटर्स जो है उनको एक्टिवेट करते साथ ही साथ जो हम जो सी टी जेड कहते हैं कीमो रिसेप्टर ट्रिगर जोन्स, तो उनको भी एक्टिवेट करके आपके वॉमिटिंग सेंटर्स को स्टिम्युलेट करवा देते हैं, एक्टिवेट करवा देते हैं, और जिसके कारण पर्सन को जो है वो वॉमिटिंग होती है।
तो how the emetics work, emetics किस तरह से अपना काम करते हैं। तो यहाँ पे देखिए कि emetic work by causing gastric irritation. तो वो क्या करेंगे कि जो न्यूरोट्रांसमीटर्स को एक्टिवेट हुए तो उनके बाद क्या होता है, वो आपके स्टमक के अंदर इरिटेशन प्रोड्यूस करने का स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे ध्यान रखिए कि समझो कि किसी पर्सन को आपको आपने एपोमॉर्फिन हाइड्रोक्लोराइड का इंजेक्शन दिया है, इपेकाक दिया है, तो इसको हम क्या कहेंगे कि विसरल स्टिमुली या फिर कीमो रिसेप्टर ट्रिगर जोन या फिर वेस्टिबुलर इनपुट। तो ये तीनों के कारण क्या होता है कि समझो कि विसरल स्टिमुली है तो उसके कारण डोपामाइन एंड सेरोटोनिन रिलीज हुए, यहाँ पर भी डोपामाइन एंड सेरोटोनिन रिलीज हुए। वेस्टिबुलर इनपुट के कारण हिस्टेमाइन एंड एसिटाइलकोलाइन समझो कि रिलीज हुए। और ये सभी हमने जो प्रीवियस स्लाइड के अंदर देखा उसके अकॉर्डिंग टू ये सब क्या है, वॉमिटिंग सेंटर्स को स्टिमुलेट करने वाले एजेंट है कि जो न्यूरोट्रांसमीटर काम करते हैं as a mediator of a vomiting. तो अब देखो मेडुलरी जो वॉमिटिंग सेंटर है वो स्टिमुलेट हो गए उनके कारण और पर्सन को होता है नोजिया एंड वॉमिटिंग। तो स्टिमुलेट करते हैं ये central nervous system chemoreceptor trigger zone को और combination of both, and they are they activate the mediators of vomiting के वॉमिटिंग के जितने भी अलग अलग मेडिएटर्स है वो सभी को एक्टिवेट करके ये अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देते हैं and also activate vomiting centre of brain, thus they induce the vomiting. तो उनका मेन ये काम ही होता है कि आपके बॉडी के अंदर है जो वॉमिटिंग सेंटर से उसको किसी भी तरह से एक्टिवेट करवाना, उसको स्टिम्युलेट करवाना। और ये सेंटर्स जब स्टिम्युलेट हो जाते हैं, एक बार एक्टिवेट हो जाते हैं तो तुरंत आपको वॉमिटिंग जैसा फील होता है, नोजिया वॉमिटिंग एंड अचानक से फिर वॉमिटिंग होती है। तो अब समझिए एपोमॉर्फिन के बारे में कि जो EMETICS के तौर पे काम करता है। तो एपीमॉर्फ एपोमॉर्फिन एज अ EMETICS, तो वो एक मॉर्फिन डेरिवेटिव है, सेमी सिंथेटिक है, डोपामाइनर्जिक एगोनिस्ट है in chemo chemoreceptor trigger zone and उसके हम डोजेस देखें तो 6 से लेकर 10 मिलीग्राम जितना जो डोज है वो इंट्रामस्कुलरली या फिर सबक्यूटेनियसली दिया जाता है और उसकी एक्शन स्टार्ट हो जाती है विद इन द 5 मिनट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उसके पैकेजिंग के ऊपर भी लिखा है कि एपोमॉर्फिन हाइड्रोक्लोराइड इंजेक्शन जिसकी स्ट्रेंथ है 10 मिलीग्राम पर एम एल और उसका जो स्ट्रेंथ हम देखें तो 10 एम जी पर एम एल और वो कर सकता है रेस्पिरेटरी डिप्रेशन करवा सकता है। ओरल यूज़ को नहीं दिया जाता है बट उसका जो डोज है वो इंट्रामस्कुलर या फिर सबक्यूटेनियस इंजेक्शन से पर्सन को दिया जाता है।
Large dose, slow, inconsistent, also use in a treatment of parkinsonism. तो एपोमॉर्फिन जो है वो पार्किंसंस डिसीज़ के ट्रीटमेंट में भी यूज़ होता है। तो EMETICS के तौर पे भी तो वो काम करता ही है, बट साथों साथ वो पार्किंसंस के डिसीज़ के अंदर भी यूज़ किया जाता है। उसके बाद सेकंड हमारे पास जो ऑप्शन है वो है इपेकाकुना की जो सेफेलिस इपेकाकुना की जो नेचुरल हर्बल मेडिसिन भी है। तो इपेकाक का जो एक्सट्रैक्ट है उसका जो सिरप बनाया जाता है कि वो वाइडली यूज़ होता है एज अ इमेटिक ड्रग। तो वो मार्केटेड प्रिपरेशन उसके हम देखें तो सिरप इपेकाक या फिर इपेकाक के जो सिरप होते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं इपेकाक सिरप, तो इपेकाकुना, तो सभी उसके ये अलग अलग मार्केटेड फॉर्मुलेशन के इपेकाक का ये ओरल सॉल्यूशन है, उसके सिरप वगैरह है। तो use orally as a emetic agent, तो ये डायरेक्टली ओरली ही दिया जाता है पर्सन को। और एडल्ट के अंदर उसका जो डोज रहता है वो है पंद्रह से तीस एम एल जितना, एंड चिल्ड्रंस के अंदर वो डोज रहेगा दस से पंद्रह एम एल। तो ये खास याद रखें कि कितना डोज चिल्ड्रन एंड एडल्ट के लिए रहेगा। And action takes within fifteen minute के पंद्रह मिनट के अंदर उसकी एक्शन दिखाई देती है और पर्सन को वॉमिटिंग होती है। और मैकेनिज्म ऑफ एक्शन समझे तो irritation of gastric mucosa and directly on chemoreceptor trigger zone के उसके जो टेस्ट है, स्मेल है, ऑर्डर है, उसके कारण वो कीमोरिसेप्टर ट्रिगर जोन्स को एक्टिवेट करता है और साथों साथ आपके जीआई ट्रैक के जो म्यूकोसा है उसको भी इरिटेशन करवाता है, जिसके कारण आपके वॉमिटिंग सेंटर्स एक्टिवेट होते हैं और आपको वॉमिटिंग होती है। फिर मस्टर्ड सीड की जो हम राई कहते हैं, राई के दाने और सरसों भी कहते हैं, तो ये मस्टर्ड सीड भी इमेटिक का काम करते हैं। तो मस्टर्ड सीड का इमेटिक के तौर पे किस तरह से यूज़ करें तो one tablespoonful ground mustard seed in half pint of warm water and strong coffee is one of the best domestic stimulant especially after a narcotic poison. तो स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी कि कई बार नेचुरल रेमेडी के तौर पे हम किसी को समझो कि नारकोटिक पॉइजनिंग है तो उस वक्त स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी एक नेचुरल रेमेडी बनता है और मस्टर्ड सीड भी इमेटिक के तौर पे काम करते हैं।
फिर बात आती है सॉल्ट वाटर की। तो सॉल्ट वाटर की जो गर्म पानी के अंदर आप सॉल्ट मिक्स करवाते हैं कि टू स्पून फुल जितना सॉल्ट वाटर आप सॉल्ट लेते हैं और उसको 500 सौ एमएल जितने गर्म पानी के अंदर डिज़ोल्व करवाते हैं और उसका एक कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन बनवाते हैं कि यहाँ पे आप ये टू स्पून फुल जितना सॉल्ट लेते हैं और ये वाटर जो है वो आपके पास अराउंड 500 ml जितना आप वाटर लेते हैं। तो 500 ml water के अंदर जब भी आप कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन बनाते हैं और जब किसी को देते हैं तो वो भी इमेटिक के तौर पे काम करेगा कि ये नेचुरल रेमेडीज़ जो हम कहते हैं कि natural candidate as a emetic agent. फिर बात आती है कि कौन से कंडीशंस के अंदर EMETICS ना दे। तो emetics are not use in a following condition, कि ऐसी कौन सी कंडीशन है कि वहाँ पे EMETICS यूज़ नहीं होते। तो सबसे पहले condition that is in corrosive poisoning like acid and alkali, कि किसी एसिड के, के कारण पॉइजनिंग हुआ है, किसी अल्कली के कारण, या मतलब कि एसिड या फिर बेसिस जो सब्सटेंस होते हैं उनके कारण किसी को ये हुआ है, तो उसके अंदर आप जो है वो EMETICS नहीं दे सकते। तो पॉइजनिंग विथ स्ट्रॉन्ग एसिड और alkalis capable of causing rapid tissue destruction and shrinkage, so give the milk only. तो ऐसे केसेस में वॉमिटिंग करवाने के बजाय आप जो है उनको मिल्क दे सकते हैं कि जिससे और ज़्यादा टिश्यू डिस्ट्रक्शन ना हो, श्रिंकेज ना हो जीआई ट्रैक के। तो मिल्क के कारण जो है वो एसिड जो है वो न्यूट्रलाइज हो सकता है। तो give the milk only in the in such type of poisoning. फिर C N S stimulant poisoning है तो उस वक्त भी EMETICS नहीं दिए जाते। पर्सन अनकॉन्शियस है, मतलब कि कॉन्शियस नहीं है पेशेंट, अनकॉन्शियस कंडीशन में है, तो इसी कंडीशन में उसको EMETICS देना जो है वो गलती होगी। तो ऐसे कंडीशन में भी EMETICS ना यूज़ करें। And in morphine and phene phenothiazine poisoning, तो मॉर्फिन का पॉइजनिंग है या फिर फिनोथाइजिन पॉइजन है पॉइजनिंग है तो उसमें भी EMETICS जो है वो इफेक्टिव साबित नहीं होते हैं। तो ये था हमारा special lecture about the emetics drug agent. PharmaRocks की जो लेक्चर नोट्स है वो आपको PHARMAROCKS की ऐप ऊपर मिल जाएंगे कि रैपिड रिवीजन नोट्स है, PDF and PPTs of lecture, subject wise note, तो वो यूज़फुल रहेंगे सभी एग्जाम के लिए, चाहे GPAT है, NIPER है, DI या फिर गवर्नमेंट PHARMACIST एग्ज़ाम। तो डाउनलोड करिए PHARMAROCKS की जो गूगल प्ले स्टोर पे भी आप डाउनलोड कर सकते हैं एंड ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching. Join करिए व्हाट्सएप ग्रुप, ये वाला व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर जो है वो आप देख सकते हैं कि जो ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप को।
एक्सेस करिए study material, test series and video lecture on app PHARMAROCKS. So good luck and all the best. Link जरूर से चेक करें डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर।